ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat katha astrologer में स्वागत है। दोस्तों, विजयदशमी पर बहुत ही शुभ संयोग बना हुआ है, तीन तीन योग एक साथ बना हुआ है। और विजयदशमी देखिए, बुराई पर अच्छाई की जीत के रूप में मनाया जाता है। श्री रामचंद्र जी ने इस दिन रावण पर विजय प्राप्त करी थी और माँ दुर्गा ने महिषासुर का वध किया था, तो ये दिन बहुत ही शुभ माना जाता है और इस दिन किया गया कोई भी उपाय निष्फल नहीं जाता है। दोस्तों, इस दिन किया जाने वाला एक ऐसा उपाय बता रहे हैं, यकीन मानिए आपकी जो भी मनोकामना है वो अवश्य ही पूरी होगी। इस उपाय को करने मात्र से आपको करोड़पति होने से कोई नहीं रोक सकता। आपको धन की प्राप्ति अवश्य ही होगी, माता लक्ष्मी का आपको आशीर्वाद अवश्य ही प्राप्त होगा, आपके जीवन में आ रही बाधाएं अवश्य ही दूर होंगी। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने Vrat katha astrologer चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस उपाय को आप सुबह से शाम तक किसी भी समय कर सकते हैं। आपको श्री रामचंद्र जी के सामने इस उपाय को करना है। अगर आपके घर में है, नहीं तो आप किसी भी मंदिर में जाकर भी कर सकते हैं। दोस्तों, आपको एक बूंदी का लड्डू लेना है या फिर बेसन का लड्डू ले सकते हैं या बेसन से बनी हुई कोई भी वस्तु ले सकते हैं, कोई भी मिठाई ले सकते हैं। अगर ये भी नहीं है तो आपके घर में जो रोटी बनती है या रोटी ले लें या फिर पूड़ी बनती है तो पूड़ी ले लें। आपको थोड़ी सी चने की दाल लेनी है और उस पूड़ी या रोटी पर आपको थोड़ा सा गाय का घी मतलब लगाना है, थोड़ी सी चने की दाल रखनी है और गुड़ रखना है। दोस्तों, ये वस्तु आपको मतलब श्री रामचंद्र जी के सामने मतलब रखना है और वहाँ पर दीपक जलाकर आपको राम नाम की एक माला का जाप करना है और साथ ही माँ दुर्गा के नवार्ण मंत्र का 108 बार जाप करना है। एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चय, एम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चय और राम नाम की एक माला का जाप कर लें। और अपनी जो भी इच्छा है, जो भी मनोकामना है, धन की है, संतान की है, पुत्र की है, जो भी इच्छा है वो श्री रामचंद्र जी के सामने आपको अर्जी लगा देनी है। और उसके बाद श्रद्धा भाव से उनको प्रणाम करके अपनी इच्छा बोलकर उस रोटी को या उस लड्डू को, अगर आपने लड्डू रखा है तो लड्डू को किसी भी गौशाला में जाए, वहां पर गौशाला जाकर गाय को प्रणाम करें और अपने हाथों से गाय माता को खिला दे और जो भी अपनी इच्छा है, मनोकामना है वो अवश्य ही बोले। दोस्तों, गाय में 33 कोटि देवी देवताओं का वास माना जाता है। अगर इस दिन आप ये खिलाते हैं तो निश्चित ही आपके जीवन में आ रही बाधाएं दूर होती हैं, माता लक्ष्मी आपसे प्रसन्न होती हैं, 33 कोटि देवी देवताओं का आपको आशीर्वाद प्राप्त होता है। यकीन मानिए, इस उपाय को करने से निश्चित ही आपको विजय प्राप्त होगी। जिस भी कार्य में आपकी रुकावट आ रही है, चाहे संतान की, धन की, माता लक्ष्मी आपसे प्रसन्न होंगी और आपको धन की प्राप्ति अवश्य ही होगी। दोस्तों, इस उपाय को अवश्य करें, निश्चित ही आपको लाभ मिलेगा। अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को ओम श्री गणेशाय नमः।